गुड मॉर्निंग स्टूरिंस आज हम करेंगे क्ले मोल्डिंग एक्टिविटीज यह देखिए हमने डिफरेंट कलर्स लिए और इंज कलर है गुरीन कलर है रेट कलर है इसके हम डिफरेंट टाइपस ऑफूट बनाएंगे चोटे बच्चों के लिए जैसे सबसे पहले मैंने और उरेज बनाने के लिए और ऋरंज सबसे पूट बन सकता हूए कि से थ कि भी ब embodlzz को मैंने चोटा पाट लिया इसको हमने इसे रोल कर लिया कि इसहीं रोल इसके हम लीफ बनाएंगे इसको थोड़ा सा प्रेस करें और यह लीफ की हम शेव दे सकते हैं इसको इस तरह से फिर मैंने यह ब्राउन कलर लिया है जब राउन कलर से हम इसकी स्टेम बना सकते हैं चोटा सा लेंगे इसका पाट इसको ऐसे इस तरह से इसके स्टेम बनाएंगे और इसके अंदर जो हमने शेट किया यहां पर फिक्स कर देंगे इस तरह से और यह हमारे ओरंज बन गया है इसकी लीप को हम इस तरह से शेट दे सकते हैं इह हमारा ओरंज त्यार हो गया इसी तरह हम इंद रेड कलर लिया मैंने रेड कलर के दो छोट छोटे सरकल बनाएंगे ऐसे इसको भी ऐसे रोल कर लेंगे, कितने एजी लिए रोल हो सकता है, यहां पर हम इसी तरह से सेम एक और एक बनाएंगे, यह बन रहा है हमारा चैरी, दो सरकल हमने बना लिए, इसको हमने जॉइंट करने के लिए ब्राउन कलर लिए, यह ब्राउन कलर के हम इसके स्टेम बनाएंगे, कि इसको हम पतला पतला रोल कर लेंगे देखे थोड़ा सा और ये इसको हम दो पार्ट में यहां से हम कट कर सकते हैं और इस तरह से चैरी के साथ लगा लें हम यहां हम दोनों को हम ऐसी जॉइंट कर देंगे देखे कितने अच्छी चैरी लगरें अभी क्या करेंगे बनागे अदिक ग्रेप बनाने के लिए यह घ्रीन कलर लिया देखे ग्रीन कलर को यह देखे इस तरह से हम छोटे छोटे-छोटे च्या rärait कर लएंगे सबसे पर्ले हैं इस तरह से मैं जब बच्चे यह दिखuję को पे किले को पिंच करते हैं इनको रोल करते हैं स्कुीज करते हैं इसको डिफरेंट डिफिरंट शेप में convert करते हैं, तो बच्चे की mental growth में फर्क पड़ता है, यह देखिए, इसमें creativity बच्चे की अपनी creativity है, उसको किस तरह से उसको shape दे सकते हैं, इस तरह से बच्चों के all-round development के लिए हम यह सारी activities करवाते हैं, और जो clay है, यह देखिए, हमारी fingers muscles के लिए कितने अच्छी exercise है, इससे बच्चे की fine motor skill development होती है, इसलिए हम यह clay activity की जाती है, यह देखिए, हमने कितने सारे parts में, इसको रोल कर लेंगे, देरे-देर, रोल करके रख लिए हमने different shapes थी इनकी, अब हमने इनको रोल करके देखिए, सब circle shape में ले आए, इसी तरह जब सारे circles बन जाएंगे इसको फिर हम एक साथ कर लेंगे, जैसे grapes के चोटी-चोटे parts यह देखिए इस तरह से, एक दूस्त्री के साथ, mix होते हैं यह देखिए, हम ऐसे इस तरह से, grapes के इसको shape दे सकते हैं, यह देखिए, यह देखिए, हमारा भी यह, हमने grapes देखिए इसके लिए हमने स्ट्रेम बनाई जो हम इसके साथ यह देखिए, और फिर एक छोटा सा लीफ बना कर इस तरह से, यहां पर हम इसे जोड़ देखिए, इसी तरह आप किसी भी fruit को बना सकते हैं, और यह देखिए, कितने एजिली हमने यह 3 fruits बनाए हैं, और बच्चे इसे बह आपको कौन से fruits के नाम भी वच्चों को याद होंगे, इसी तरह आप किसी भी activity को कर सकते हैं, कोई भी fruits बना सकते हैं, तैंक यू